जोतिश में हस्तरेखा का बहुत महत्व हैं जोतिश में हस्तरेखा का बहुत महत्व हैं जोतिश में हमारी हतेली की रेखाएं हमारे भागे को बताती हैं तर्शाती हैं हमारी किसमत का लेखा जोखा बताती हैं कई लोग अपनी किसमत के लिए इन रेखाओं को बहुत महत्व देते हैं लेकिन आपको यह बातली मांनी पड़ेगी किसमत उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते है लेकिन आज अपने साहिक अ किस तरीके से लाक्वोन ही बलकि करोड़ों रहना योग होते हैं जिनके पैरों पर फसको निशानियां और्प रिखांथंग गहां जिहां समंदु शास्त के नुसार जिस विक्ती के पैर की सबसे चोटी उगली के किनारे उपर या नीच्वे की तरफ कोई रेखा उठी हुई होती है तो वो बहुत भागे शाली बाने जाते हैं उससे जीवन में हर कदम पर भागे का साथ मिलता है जिहां साथ ही उससे कभी भ धन की कमी नहीं होती है जिस विक्ती के पैर में एडी मूल में तीन उंगलियां उपर मध्य भाग में बंद रही हो तो इसका मतलब है कि उस विक्ती के तलवे में अक्षे धन्रेखा मौजूद है बतादे ऐसे विक्ती जिवन में खूब पैसा कमाते हैं साथी इने भी धन क कमी कभी नहीं होती है तो वहीं जिल लोगों के पैर में त्रिशुल का निशान होता है वेहत जादा भागिशाली माने जाते हैं ऐसे विक्ति सरकारी नौकरी या सरकार से जुड़े हुए शेत्र में नाम कमाते हैं इस निशान वाले लोग कई बड़े अधिकारी होते हैं और तो इने कई गुना फायदा होता है विपार के शेत्र से जुना इन लोगों के लिए बहुत लाबकारी साबित होता है बताते यदि किसी व्यक्ति के पैर की कोई रेखा पैर के तलवे के दो भागों में बाटते हुए अंगुठे से तीसरी उंगली तक जाती है तो ये भी भागय शाली होने का प्रतीक होता है ये रेखा उत्तम भागय रेखा के लाती है ऐसे लोग राज की सुक को भोगते हैं साथ ही इने खूब मान समान भी मलता है नेक्स्टो नायन स्पेच्वल से इंदो की रिपाउट